गाइस गुड इवनिंग कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। और आज है गणपति बप्पा का जन्मदिन तो गणपति बप्पा मोरिया। और शाम के नौ बज रहे हैं। पता है मैं कल से ना मेरे मायके में थी, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाई। तो कल से मैं गई थी मेरे मम्मी के घर पे मतलब दिया मोक्ष रहते हैं वहाँ पर, मम्मी पापा तो नहीं है तो उनके घर पे थी मैं। और रात को वहीं पर सोई और अभी शाम का टाइम है, मैं घर में आई हूँ। तो कल मैं वहीं थी और आज मैं घर पे आई हूँ और घर पे कोई नहीं है क्योंकि सब गए हैं फाइट में। पूर्वी की एक बार फिर से कराटे की फाइट है तो वो लोग गए हैं। तो बच्चों के लिए आज मैं होममेड पिज़्ज़ा बना रही हूँ और घर में ही मैं सारा सामान लेके आई हूँ। क्या क्या लेके आई हूँ दिखाती हूँ आपको। गाइस यहाँ पर तीन पिज़्ज़ा सेट मैंने ले लिए हैं, जैसे कि एक में दो रहता है। तो हमारे किराना वाले अंकल के पास ये वाले अवेलेबल थे, ये दो एंड एक ये। तो छः बनेंगे मतलब टोटल छः पिज़्ज़ा। और उसके लिए मैंने यहाँ पे सामान लिया है chilli flakes, black pepper, Schezwan, oregano and Amul butter. और बड़ा वाला चीज़ क्यूब नहीं मिला, इसलिए मैं छोटे छोटे छः पिज़्ज़ा के लिए छः चीज़ क्यूब लेके आई हूँ। साथ ही मैं किसान का सॉस जो घर में ही था, और ये सब सब्ज़ियाँ मैंने कट कर ली है, शिमला मिर्च, गाजर, टमाटर एंड ऑनियन को। और चलिए बनाते हैं पिज़्ज़ा।
सो गाइस सबसे पहले ना मैंने फॉक की हेल्प से पिज़्ज़ा बेस में छेद कर लिए अच्छी तरह से, ताकि अंदर से अच्छी तरह से पिज़्ज़ा सीख पाए। और यहाँ पर डाला टोमेटो सॉस और उसके बाद में यहाँ पर शेज़वान चटनी तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो अमूल बटर लगाया पहले, फिर सॉस एंड शेज़वान चटनी, उसके पा, उसके बाद में प्याज के ऐसे बड़े बड़े क्यूब करके डाल दिए हैं और साथ ही में शिमला मिर्च रख दी है। तो उसके बाद में अभी यहाँ पर मैंने ना गाजर भी डाला है, क्योंकि हेल्दी भी बनाना है मुझे। तो घर में बना रही हूँ तो हेल्दी तो बनता है। और उसके बाद में टमाटर, chilli flakes and oregano, black pepper, उसके बाद में चीज़ यहाँ पर डाल दिया है अच्छी तरह से कस के। तो चीज़ से पूरा पिज़्ज़ा अभी भर जाएगा। रियल टेस्ट चीज़ का और सॉसेस का ही आता है। और तवे पर अमूल बटर लगा के मैंने पिज़्ज़ा को धीमी आंच पर रख दिया है। तो पहले एक मैंने अच्छी तरह से बना के दिखाया, उसके बाद में ये पांच पिज़्ज़ा मैंने बाद में स्पीड में दिखाए हैं आप लोगों को। और सेम प्रोसेस है सभी में, जैसे मैंने फ़र्स्ट वाले पिज़्ज़ा में किया। और यहाँ पर ट्राईपॉड नहीं रखा है मैंने, डब्बे के ऊपर मोबाइल रखा है, क्योंकि ट्राईपॉड का अभी जो न्यू ट्राईपॉड लिया है मुझे इतनी अच्छी तरह से समझ में नहीं आ रहा है, वो रोटेट नहीं हो रहा है, तो मुझे रिटर्न देना पड़ेगा शायद। तो यहाँ पर सेम प्रोसेस में मैंने सभी सब्जियों को डाल दिया है।
और जैसे कि पिछले वीडियो में आपने देखा था मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो अभी भी इतनी अच्छी तरह से तबीयत ठीक नहीं हुई है तो मुझे कोल्ड है अभी भी और थोड़ा चटपटा खाने का मन कर रहा था। मीन्स ऐसा खाना वगैरह खाने का कुछ मन नहीं था तो बच्चे भी फाइट में गए हैं तो अभी आते ही होंगे। तो उसके पहले यहाँ पर पिज़्ज़ा रेडी कर दिए मैंने सारे। एक पिज़्ज़ा मेरा सीख रहा है और ये सभी के सभी छः मतलब ये पाँच पिज़्ज़ा और एक वो टोटल छः पिज़्ज़ा को मैंने तवे पर ही धीमी आँच पर सेका था। तो आप घर में इस तरह बना सकते हो बच्चों के लिए। तो यहाँ पर पिज़्ज़ा देखो, ये पहला वाला पिज़्ज़ा है, अच्छी तरह से सीख चुका है धीमी आँच पर। मैंने हाथ भी लगा के देखा तो थोड़ी भाप आ रही है और चीज़ भी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। तो इसको उतार लेंगे अभी। तो खाने में भी बहुत टेस्टी बना था रियल में, क्योंकि मटेरियल के ऊपर है। और यहाँ पर कोल्ड ड्रिंक निकाला अभी। और इस वक्त बच्चे आ चुके हैं घर में तो पिज़्ज़ा मेरे सारे रेडी हैं, बस मुझे लगाना बाकी है। और ये देखिए यहाँ पर मैंने रख दिए हैं सारे पिज़्ज़ा और हमने डिनर में आज पिज़्ज़ा ही खाया था। और सभी ने पिज़्ज़ा खाया मतलब मुझे और हस्बैंड को एक एक बस हो गया। थोड़ा सा खाना भी रखा था एक्चुअली और बच्चों को दो दो पिज़्ज़ा दिए जो कि और भी बच गए थे। तो यहाँ पर मैं कट करके दिखा रही हूँ अभी पिज़्ज़ा को। तो तबीयत इतनी ठीक नहीं है, इसके लिए मैंने फेस भी नहीं दिखाया, मेरा फेस काफ़ी डल हुआ है गाइस। तो ये देखिए पिज़्ज़ा मैंने कट किया है और इसे टू टू पीस में ही हमने कट करके खाया था, फोर पीस नहीं किए थे। तो यहाँ पर देखिए मेरे पिज़्ज़ा के साथ में मेरी शक्ल और बच्चे भी आ चुके हैं। तो यहाँ पर सॉस वगैरह निकाला और हमने अपना पिज़्ज़ा एंजॉय किया अच्छी तरह से। तो आज का वीडियो बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। और गाइस सच में पिज़्ज़ा बहुत टेस्टी बना था। Bye bye.